हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel school tuition Guruji में। आज हम बात करें कार्यपत्रक छिहत्तर की, जो कि 27 जनवरी के लिए जारी किया गया है। ये कक्षा 10 का विज्ञान विषय कार्यपत्रक है। बच्चे अपना नाम लिखें और यहाँ अपने कक्षा अध्यापक का नाम लिखेंगे। बच्चों, हमारा पाठ चल रहा है हमारा पर्यावरण, और आज हम इसमें पढ़ेंगे खाद्य श्रृंखला और पोषी स्तर के बारे में। तो चलिए बच्चों, देखते हैं, जानते हैं, समझते हैं कि आज के कार्यपत्रक में आपके लिए क्या खास है और आज का कार्यपत्रक आपको क्या बताना चाहता है बच्चों। तो खाद्य श्रृंखला क्या होती है बच्चों? जब खाद्य श्रृंखला जीवों की एक श्रृंखला होती है जिसमें एक जीव दूसरे को भोजन के रूप में खाता है। भोजन के माध्यम से जीव में एक दूसरे एक जीव से दूसरे जीव में पोषण और ऊर्जा का प्रवाह होता है, जिसे हम खाद्य श्रृंखला कहते हैं बच्चों। खाद्य श्रृंखला की शुरुआत उत्पादक से होती है और खाद्य श्रृंखला में ऊर्जा का प्रवाह एक दिशा ही होता है, यानी कि एक तरफ से दूसरी तरफ तक ही हो सकता है बच्चों। अब इसके उदाहरण क्या दे दिया इसने बच्चों, जैसे कि घास, घास को हिरण खाता है और हिरण को बाघ, फिर पौधा, पौधे को टिड्डा, टिड्डे को मेंढक और मेंढक को चील, या फिर जल, जल में पौधे, फिर केकड़ा, केकड़े को मछली और फिर सारस। अब एक चीज़ आती है बच्चों खाद्य श्रृंखला के बारे में बच्चों। खाद्य श्रृंखला का ये उदाहरण इसने आपको दे दिया। अब इससे मिलती जुलती एक चीज़ आती है, वो है बच्चों आपकी खाद्य जाल। तो खाद्य जाल क्या है? तो कई परस्पर जुड़ी हुई खाद्य श्रृंखलाओं को हम खाद्य जाल के रूप में जानते हैं। एकल खाद्य श्रृंखला किसी परितंत्र में स्वाभाविक नहीं होती, इसी वजह से इसमें खाद्य जाल के रूप में हमको देखने को चीज़ें मिलती है बच्चों। अब बात कर लेते हैं पोषी स्तर के बारे में बच्चों। तो खाद्य श्रृंखला में विभिन्न चरण होते हैं जिन पर भोजन या ऊर्जा का स्थानांतरण होता है, पोषी, जिसे हम पोषी स्तर के नाम से जानते हैं। स्थानांतरण कभी भी 100% नहीं हो सकता। इस प्रकार की प्रत्येक क्रमिक पोषी स्तर को पहले की तुलना में कम ऊर्जा प्राप्त होती है, जिसके परिणाम स्वरूप एक पिरामिड नाम के आकार की संरचना बनती है बच्चों, जैसे कि यहाँ दर्शाई गई है। यहाँ पौधे क्या है, उत्पादक है, प्रथम स्तर पे है, टिड्डा शाकाहारी है, द्वितीय स्तर पे है, मेंढक मांसाहारी है, तृतीय स्तर पे है, और चील शीर्ष मांसाहारी जो कि चौथे स्तर पे है। अगर बात करें सूर्य से जो ऊर्जा मिली है उसकी, और ऊपर तक जो ऊर्जा जा रही है, तो आखिरी में 10 जूल ऊर्जा ही बच रही है। इसका निर्धारण कैसे किया जाता है? इसका निर्धारण किया जाता है आपका सीधी भाषा में कहें तो हम 10% नियम के द्वारा। 10% नियम क्या कहता है? 10% ऊर्जा निर्वाह के अनुसार एक खाद्य श्रृंखला में पोषी स्तर पर दूसरे दूसरे पोषी स्तर पर ऊर्जा गिरावट के साथ आती है। अगले स्तर पर केवल 10% ऊर्जा ही पहुंचती है, 90% ऊर्जा वर्तमान पोषी स्तर पर में जीव पर जैविक प्रक्रियाओं के द्वारा प्रयुक्त कर ली जाती है। यानी कि अगर बात करें सूरज से जो पौधों को ऊर्जा मिली 100 जूल है अगर, तो उसका दस प्रतिशत ही हमें हिरण में मिलेगा, यानी कि उसका 10 जूल। और अगर हिरण को कोई खाएगा तो उसका 10% यानी कि 1 जूल ही हमें शेर में भी देखने को मिलेगा बच्चों। अब जरा बात कर लेते हैं प्रश्न उत्तर की। तो प्रश्न में यहाँ क्या दिया हुआ है, कि यदि बीस हज़ार जूल ऊर्जा उत्पादक क्षेत्र पर है तो द्वितीय उपभोक्ता स्तर पर कितनी ऊर्जा स्थानांतरित होगी बच्चों। तो अगर हम देखें बच्चों दस प्रतिशत नियम के अनुसार, तो यहाँ पे हमें क्या देखने को मिल रहा है, उत्पादक, फिर उसके बाद प्रथम और फिर द्वितीय उपभोक्ता। तो हमें क्या देखने को मिल रहा है यहाँ पे, उत्पादक स्तर पर कितनी ऊर्जा है बच्चों, उत्पादक स्तर पर ऊर्जा है हमारी बीस हजार। ठीक है बच्चों, तो बीस हजार का दस प्रतिशत कितना हो गया आपका, आ गया दो हजार बच्चों। तो ये किसकी होगी, प्रथम उपभोक्ता की होगी। अब हमें पता करना है द्वितीय उपभोक्ता की कितनी होगी, तो इसका दस प्रतिशत कितना होगा बच्चों, ये होगी आपकी द्वितीय उपभोक्ता की। ठीक है बच्चों, ये आपका आंसर है। चलिए बच्चों अगला प्रश्न देखते हैं। तालाब और जंगल दोनों की खाद्य श्रृंखला बनाइए। तो अगर बच्चों तालाब की आपको बनानी है तो तालाब की कैसी हो सकती है, ये वाली हो सकती है, और अगर जंगल की बनानी है तो ये वाली होगी बच्चों आपका, ये आपका आंसर है। ठीक है बच्चों, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न नंबर तीन है, पोषी स्तर को परिभाषित कीजिए, चार पोषी स्तरों वाली खाद्य श्रृंखला बनाइए। तो उसके लिए बच्चों आप क्या कर सकते हैं, ये पूरा पूरा उदाहरण के साथ लिख सकते हैं बच्चों। ठीक है बच्चों, ये आपका आंसर है। तो बच्चों ये हो गया आपका कार्यपत्रक कंप्लीट, और वीडियो भी आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। Thank you.